खराब मौसम के कारण इंडिगो एरलाइन की एक फ्लाइट शनी बार 10 जुन 2023 को पाकिस्तान पहुँच गई। फ्लाइट रास्ता भटक गई और पाकिस्तान के गुंजरां वाला में पहुँच गई। खराब मौसम होने की वज़ा से इंडिगो की फ्लाइट 6E 645 को अटारी से पाकिस्तान के हवाई छेतर में उतारना पड़ा। इंडिगो ने बताया कि इस मामले में अमरित सर इस्तित वायो यतियात नियंद्र ने पाकिस्तान के साथ फोन के जरिये बहतर तरीके से समन्वे किया। इडिवा फ्लाइट का क्रू स्टाफ लागता रेडियो या टेलीफोन के जरिये पाकिस्तान के संपर्क में रहा और विमान सुरक्षित तरीके से एहमदाबाद हवाई अड़े पर उतारा गया। पाकिस्तानी अकबार डॉन की खबर के मुताबिक फ्लाइट रडार के अनुसार चार सो चोवन नट की गती से उड़ रहा भारतिय बिमान शनी बार शाम करीब साड़े साथ बजे उत्री लहोर में प्रविस कर गया और रात को आठ बज कर एक मिनट पर भारत लोटाया। खबर के अनुसार नागर बिमान प्राधिकरन के एक वरिष्ट अधिकारी ने कहा कि यह असमाने नहीं है क्योंकि मौसम खराब होने की स्थिति में अंतरराश्टिय रूप से इसकी इजाज़त होती है। इससे पहले मई में पाकिस्तान में भारी पारिस होने के कारण पाकिस्तान इंटरनेशनल एयर लाइन का एक बिमान भारती हवाई छेतर में प्रविस कर गया था और करीब 10 मिनिट तक वहा रहा था। बिमान पीके 2 से 48 चार मई को मसकट से लोट रहा था और उसे लहौर में अल्लामा इकबाल अंतरास्टिय हवाई अड़ा पर उतरना था हलाकि भारी पारिस के कारण बोईंग 777 बिमान के पाइलट के लिए ऐसा करना मुस्किल हो रहा था। इसे विश पाकिस्तान में हवाई अड़ो पर खराब विजिबिलिटी के कारण उड़ानों का मार्क परिवर्तित किया गया है या उनसे देरी हुई है। CAA के प्रवक्ता ने कहा कि अल्लामा इकवाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर विजिबिलिटी 5000 मीटर रहने के कारण लहोर के लिए मौसम की चेताउनी की और दिश शानी बार रात साड़े 11 बजे तक बढ़ा दी गई है। खराब विजिबिलिटी के कारण लहोर जाने वाली कई उड़ानों को इसलामाबाद भेज दिया गया। पाकिस्तान के कुछ हिस्सों में शानी बार शाम तेज हवाओं के साथ बारिस हुई। आशरवाद इजी कॉन ग्रूप भरोसी का दूसरा नाम हम सिर्फ घर नहीं खुशिया भी बनाते हैं। पटना में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आश्याना तो कीजिये हमारे नंबरों पर संपर।